दोरान साथ विशय गणित प्रक्राण आट रासियो नी तुनला भाग आट आपड़े भाग साथ नी एंदर टकामा वधारो ने घटाडो लेके टकामा केटला टका वधारो थाये चे येन केटला टका घटाडो थाये चे एनी चर्चा करी हैती हवे विभाग H नफो खोट तो केटला पदिनी समझुती मेडवी लिया अपड़े मूर किम्मत, मूर किम्मत को आने केवा माँँचे कोई पन वस्तु खरीता जे रकम आपी पड़े तैने वस्तु नी मूर किम्मत केवाईचे तैने टूंक मा मूकी लखाईचे परतर किम्मत को आने केवा माँचे तैनी बात करिये तो वस्तु खरी दया पच्छी तैना उपर थता खर्चने मूर किम्मत मां उमेरता वस्तु नी परतर किम्मत माड़े तैने टूंक मां पकी कहवाई जेम के आपड़े 10,000 रुप्यानू टीवी खरी दिये अने ए टीवी ने घरे लावा माटे 500 रुप्या आपड़े भाड़ू आपिए टेमप आम लावा माटे तो 500 रुप्या ए खरा जात थे 10,000 रुप्या टीवी नी मूर किम्मत थे तो आपड़े ए टीवी केटला रुप्या हमाँ पड़े तो आपड़े नों सर्वाड़ो करिये तिटला हमाँ येले के 10,500 रुप्या अने आज ए किम्मत बतावे चेने पड़तर किम्मत क्या बाए येले के पड़तर किम्मत बराबर मुकी प्लस खरा जात येले मुर किम्मत नी अंदर खरा जात उमेरिये तो पड़तर किम्मत मड़े पन जो कोई खर्च था तो ना होए तो वस्तुनी मुर किम्मत एज तेनी पड़तर किम्मत चे वेचान किम्मत कोई पन वस्तु वेचता जे रकम उपजे ते वस्तु ने वेचान किम्मत कहवाए तेने टूंक मा वे की लखाए जेम के उधारन तरीके कि आपड़े एक रेडियो रुप्या 500 मा लाव्या एले आपड़े या 500 रुप्या मूर किम्मत हेगी रेडियानी आपने 100 रूपया वधारे लाईने बिजीवेक्ति ने वेचिये छी तारो कि आपने 600 रूपया में ए रेडियो वेचिये छी माटि रूपया छस्सो ए वेचान किम्मत हैगे एले कोईपन वस्तु वेचता जे रखम उपजे तेने वस्तुनी वेचान किम्मत कहवाए तेने टूंक मा वे की लखाए नफो मूर किम्मत करता वेचान किम्मत वधारे होए तो नफो थाए वेचान किम्मत मती मूर किम्मत बात करता नफो मरसे आपने जैंके हम्रज में तमने उदान आपिऊं के एक रेडियो आपने रूप्या 500 मा लाव्या अन ए रेडियो आपने रूप्या 600 मा वेची देशूं तो मूर कीम्मत जेचे 500 छे वेचान कीम्मत 600 तो मूर कीम्मत कता वेचान कीम्मत केटली छे वधारे छे तो किटली वधारे छे? तो बनेनी बाद बागी कदो? 600-500, यहले किटला रुप्या मड़े? 100 रुप्या तो वेचान किम्मत मूर किम्मत करता वधारे छे 100 रुप्या जिटली वधारे छे माटे आ 100 रुप्या ए नफा तरीके ओड़क्वामा आवे छे यहले मूर किम्मत करता वेचान किम्मत वधारे होए तो नफो थाए वेचान किम्मत मती मूर किम्मत बाद करता नफो मड़े छे तो 600 मती 500 बाद करेले आपने 100 मड़े तो सुत्र थेग्यू नफो बाराबर वेकी ओच्छा मूकी अथवा जो खराजात होए तो मूकी नी जिग एज प्रमाने आगल बद करी आपने तो खोट करे तो मूर किम्मत कता वेचान किम्मत ओची होए तो खोट जाए जैम के एक टेबल आपने रुप्या एक अजार मा लावे थोड़ा समय पच्छी ए टेबल आपने रुप्या आट सो मा वेची रही शुँँ तो वेचान किम्मत 800 ыह जेअ ओची छे माटे खोट जाये और खोट की है तो मूर किम्मत छे ऐ मूर किम्मत मा थीवेचान किम्मत बाद करी शो एटले आपने खोट मड़े तो एक अजार ऊच्छा अट सो तो रुप्या बस्सो खोट गई के वयआ खोट के एते माड़े जयारे वेचान के मत उच्छी होए त्यारे तो मुड के मत कता वेचान के मत उच्छी होए त्यारे खोट जाए आने खोट नों सुत्र बनी ग्यूतों पछी मुकी ओच्छा वेकी जो खरा जात हो आए तो मुकी नी जग्या आपड़े पकी गणत्री में लेवी पड़े तो ए वक्ते खोट नों सुत्र बने खोट बराबर पकी ओच्छा वेकी नफो अने खोटनी टका मा घणतरी नफो के खोट हम्मेशा मूर किम्मत के पकी उपर जगणाई नफाना टका एटले रुप्या स्वानी मूर किम्मत उपर थतो नफो ये पांच टका नफो मतलब रुप्या स्वाए पांच रुप्या नफो एन और थे हो थायो नफो औने मूर किम्मत ना गुणत तनने 100 वडे गुणवा थी नफो टकामा मेडवी शकाए तो यह बताविए छे नफो औने मूर किम्मत नो गुणत तन लेवानों एले के जिते आपने कपुनांक मर्शे एने जिते आरे 100 वड़े गुणी सु त्यारे नफो आपने टका मा मड़े तो सुत्र थे क्यों नफो टका बराबर नफो छेदम मुकी के पकी गुण्या 100 एज जिते नफानी जेम खोट तो खोटना टका एटले रुपया 100 नी मुकी उपर थती खोट खोट अने मुड किम्मत ना गुणत अने जारे 100 वड़े गुणवा मा मा आवे त्यारे खोट टका म मड़े गुणत्तर कौनों लेवानों छे, खोट अने मूड किम्मत नों, गुणत्तर अने जैरे 100 वड़े गुणवामा आवे, त्यारे खोट टका ममडे, खोट टका बराबर, खोट छेदम, मुकी के पकी, गुणे 100 तो आपड़े जी अत्यासुदी चर्चा करियाना सुत्र फरी एकवार, नीचे, अने आ सुत्र बराबर जो तमने आवर से, तो आवती वक्ते, यले के भाग 9 नी अंदर, जे नफा अने खोटना जे दाखलाओनी गनत्री आपड़े करवानी छे, ये तमने साहिर ते आवर से, अने फावसिया पन खरा, यले सुत्रो बराबर तयार करवाना छे, एक सुत्र पांच-पांच वक्त लखी ने तयार करी लेवानू, पर समझी ने करवानू, गोखन पट्टी नहीं, मैं तमने जे पद समझावे, मुकी कौने क्यावाए, पकी कौने गणाए, वेचान की मत स सुछे, नफो क्यारे थाए, खोट क्यारे जाए, ए बदा जी मैं तमने पद समझावे, ए समझी और त्यार बाद आया, शुत्रो तयार करवाना, तो शुत्रो फरीकवार जो यली आपने, पकी बाराबर, मुकी प्लस खराजात, कि ज्यारे, कोई पन वस्तु खरी दिये, औ वधारानों, जो कोई खर्च थाए, तो ए खराजात, मुड किमत मां उमेर वी पड़े, तयारे आपने ए वस्तु नी परतर किमत मड़े, नफो, तो नफो क्यारे थाए, आपने बात किती, वेचान किमत वधारे होई, तयारे, मुड किमत करता, यली नफो बाराबर, वेकी औच्छा मूखी, पन जो खररा जात होय, तो पकी लिवा है, तो ए वक्ते सुत्रमाड़े आपने नफो बरावर वे की ओच्छा पकी, खोट, तो जिआ रे मुर कीमत करता वेचान कीमत औच्छी होय, ते आरे खोट जाए, तो खोट बरावर मूखी ओच्छा वेकी, पन जो परतर कीमत ध्यान मले पड़े और ये वक्ते खोट बाराबर पाकी ऊच्छा वे की कि वेचार्ण कीमत कि येते माणे तो जो नफौ होय तो प्लस करवाना खोट होय तो माइनस करवाना मुझी निएंदर तो खोट अने नफो सुछे तिया ध्यान्थी जुवानू, वे की सुधवा माटे, तो वे की बाराबर नफो होए तो मुकी प्लस नफो होए, ले मैं कहीं तम नफो उमेरी देवानू, अने खोट होए तो बात कर देवाना, ले मुकी ओच्छा खोट, जो परतर किम्मत हो तो मूर किम्मत नीजिगे आपने परतर किम्मत विचारीने एनाय सुत्र फर्थी नफो टकामा तो नफो टकामा बराबर नफो छेदमा मूकी के पकी गुणे सो अर्प्रमाही नभशो अने जे मूर कीमत अथ कल्या नवा है, अने 10 वड़ी कल्मा है, अर्पनर अने 10 वा और घ्था, oni sa Brigacab तो आपड़े भाग आठनी अंदर विभाग एचनी वाद करी आपड़े विभाग एचनी अंदर नफा ने खोट संधर्व माँ आपड़े चर्चा करी जे मा मूर कीमत अमने समझावी परतर कीमत समझावी वेचान कीमत नी वाद करी नफो क्यारे थाय त्यानी वाद करी एना शुत्रो नफा ने खोटनी टकावारी में गणत्री समझावी में तमने अने त्यार बाद ये बद्धा सुत्रो जे आपड़े आगळ समझावे ये ना ये सुत्रो फर एकवार लखी दिदा अने आ दरेक सुत्रो समझी विचारी ने तैयार करी देवाना अन दरेक सुत्र पा भाग आठनो काम पूरू